हेलो दोस्तों वेलकम तो ट्रेकटेग एस्टी मैं हो अजी सिंचावरा और आज हम बात करें दोस्तों सामसंग गैलेक्स ये 14 5G फोन के बारे में क्या फोन लॉंच होने आरा है दोस्तों ये जनवरी एंड और प्रॉली में स्टार्टिंग आपको ये फोन मिल जाएगा मतलब सामसंग ने 2023 में मतलब ठान लिया है कि वह इस बार भी ग्रेट मतलब याने फर्स नमबर पही रहना चाहता है मतलब उसने अने तफेस्ट ओंपिटिशन देने वाला इस प्राइस ब्रैकेट में जो 5G फोन लॉंच कर रहा है उतने फीचेस के साथ मतलब दूसरे ब्रैंड क के लिए बहुत मुश्किल होना ला है इस बार 2023 के अंदर कॉंपिटिशन करना मतलब बहुत ही डिजस्ट कॉंपिटिशन होने वाला है इस बार बहुत ही जबदस फोन लेखने को मिलने आने आने आपको 2023 के अनता है तो यह जो पहला फोन है दोस्तों गालेगजी ए 145G तो इसके अंदर अगर हम बात करने दोस्तों तो इसके पस लोग की दोस्तों इसके अंदर बहुत ही प्यारा सा आपको स्क्रीन साइज मिल जाता है बहुत ही प्यारा सा गुट लुकिंग फोन है उपर वाटर ड्रॉप को नौच मिल जाता है जिसके अंदर कैमरा है उसके ऊपर बात करते हैं, हम तो आपको noise cancellation mic मिलता है, right hand side की बात करें, यह वोरलिम blocker button मिल जाता है, and साप में आपको power on a button मिलता है, जिसके अंदर fingerprint sensor mounted है, दोस्तों, left hand side में आपको triple tray SIM slot मिल जाता है, मतलब इसके अंदर 2 SIMS and plus 1 SD card आप डाल सकते हैं, SD card 1 TB तक support करेंगा दोस्तों, यह बहुत अच्छी बात है, इसके अंदर हम बात करते हैं, नीचे bottom side में, तो दोस्तों, आपको 3.5 mm का jack मिल जाता है, type C आपको charging port मिल जाता है, एक mic मिल जाता है, एक speaker grill मिल जाती है, दोस्तों, बात करते हैं, इसके हम bezels की, तो average bezels है phone में दोस्तों, plus average chin मिल जाती है नीचे की तरफ, back side की बात करें, तो इस वज़े से यह phone बहुत ही प्यारा लगता है, पुरा texture body है, colors भी बहुत सारे हैं, इसके अंदर मिल जाते हैं, light green, dark red, black and any other colors दोस्तों, इसके दो और हैं, total five colors का combination मिलता है, इसके अंदर maximum three colors आपको सभी जगह पर देखने को मिल रहे होंगे, plus बात करने दोस्तों, इसके अंदर पीछे triple camera का support मिलता है, मतलब setup मिलता है दोस्तों, मतलब पूरा S series का feel आता है, इसके अंदर फ्लैक्शिफ जैसे phones होते हैं, यह बहुत ही शांदार है दोस्तों, इसके अंदर जो लुक आ रहा है प्रीज में इन एंड फिल, बहुत ही शांदार है, वेट की बात करें तो अप्रक्स 200 gram के something इसका वेट है दोस्तों, अब बात करते हैं, इसके इन्वां बॉक्स के अंदर accessories का मिल जाती है, आपको अलग से लेना पड़ेगा, जिसका एक थोड़ा सा costing 800-1000 आपको पेर करना पड़ेगा, तो वो थोड़ा सा क्योंचे drawback लगा, क्योंकि लेकिन इसका एक phone का जो box है दोस्तों, वो बहुत sleek है, इसके अंदर adapter नहीं दिया होगा charging का, लेकिन phone screen size बहुत ही शांदर है, अब बात करते हैं हम इसके specification की दोस्तों, सबसे important specification दाते हैं दोस्तों, तो 6.6 inch का full SD plus PLS LCD display मिलता है दोस्तों, IPS से थोड़ा से एक level उपर आ जाता है screen size कापी अच्छा है, 90Hz का display है दोस्तों, तो बहुत ही शांदर refresh rate है 90Hz का, बात करते हैं इसके अंदर processor की, तो Samsung ने सबसे latest processor दाला इसके अंदर, Exone S 1330 processor है 5NM के अंदर दोस्तों, तो यह बहुत ही अच्छा है, एक लगन आ रहा दें इसके अंदर 6NM आ रहा दा, इसके अंदर 5NM processor दिया दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों, नम variant की To 4GB 64GB का variant मिलता है, एक variant मिलता है 6GB 128GB और तीसरा variant मिलता है 8GB 128GB का, अड़ has 3 variant मिल जाते हैं, है तो बहुत ही शानदार है दुस्तों हम बात कर दे हम दुस्तों हम बढय से इसके अधर नहींद है कि हम भगा श्रलीट करेंग ओन्हों प्राइस की बात करें तो यह 15,000 और बिलो में यह आने वाला है दूस्तों इतना मैं कह देता हूं आपको मुझी जहां तक लगता है इसका प्राइस की बात करें तो इस तू गोड़ ओवर ओरॉल मतलब सारा चीज बहुत अच्छा है इसका प्राइस काफी अच्छा है एफम रीडियो मिल जाता है दोस्तों के अंदर यूजिक की बात करें तो गोड़ एक्स्परेंस ए डॉल भी अट्मॉस का सपोर्ट है मूवी की बात करें तो एक्स्परेंस बहुत अच्छा मिलने वाला है आपको वाइडवाईन अलवन का स टॉब एक्सपरेंस की बात करें हैं तो यह फेस अनलॉक सेंसर हैं और सभी प्रकायन कि जो एक फोर में हमें युस्फूल होता है दूस्तों अब बात करते हैं इसकी जो भी हम बात कर रहें इसका 4G 54 GBश की 35 की इसका मेन अपकरता है 15 और बिलो में यह रनाश होने वाला है जल्द आपको मिल जाएगा जंपर यांड या इंड या फरवरी स्टार्टिंग में सो इसके अंदर आपको मिलती है यह 4GB का LPDDR4 RAM 4X RAM मिल जाता है दोस्तों प्रस साथ में आपको 128GB का दोस्तों स्टोरज मिल जाता है जाता है इसके बाद बात करते हैं जोस्तों सारी चीज़ें नहीं वीए दोस्तों स्पेसिफिकेशन प्लस साथ मैं Android की बात करें तो यह से इसके अंदर दोस्तों आप सारे फॉंस के लिए दोस्तों और क्या चाहिए सारी चीजें वाइडवन का support मिल जाता है दोस्तों camera 2 API का support है साथ में बस notification light नहीं है दोस्तों and star value within the limit है बात करते है इसके camera की तो triple camera setup है दोस्तों 50 megapixel का primary camera मिल जाता है 2 megapixel का depth camera मिल जाता है 2 megapixel का macro camera मिल जाता है तो ये skip back camera की बात है 1080P में 30fps में recording कर पाएंगे front camera की बात करें तो 13 megapixel करेंगा front selfie camera मिल जाता है सो ये total features के phone की दोस्तों सारे features मैंने बताया है कैसा ये looking दिखेगा textures कैसा रहेगा पीछे fingerprints के निशान नहीं आएंगे इतना overall experience जो इस phone का मिलने वाला है आपको इस price record में नहीं है इसने मैंने का कि Samsung ने जो ये price जब use करते हैं तो कैसा पीलाता है तो मेरे comment section जरूर बताईगा मुझे दोस्तों और आप भी phone लेना चाहते हैं तो भी मुझे बताईगे comment section में एंड आगे और आपको उनसे वीडियो नहीं पहुंके देखना चाहते हैं कि सब्सक्राइब कर ना चाहते हैं वो प्रीज मेरे comment section जरूर बताईगा प्रीज दोस्तों मिलते हैं like subscribe channel को जरूर कीजिएगा बहुत सारा प्यार support चाहिए ताकि मैं और आगे काम करूँ और कैसा कैसा मैं implement करूँ वीडियो में क्या क्या चीज़े हैं लेकियां आप्रों के लिग नॉलिज के लिए तो like, comment,aldo कीजिएगा इस ब्रहा सब्सक्राइब कीजिएगा and subscribe जरू कीजिएगा दोस्तों मिलते हैं next video में जय जय वारइप थाइक दूस्तों